Just imagine, क्योंकि किस तो सभी को पसंद होती है। Use the power of kiss. को एम्प्लॉय अपने बॉस को, एक सेल्समैन अपने बायर को, एक लड़का लड़की को, तो उनके पास पैसे नहीं थे, उन्हें ऐसी बात कही कि वो सभी निवेश करने के लिए Convince हो गए और एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री खड़ी कर दी। फोकस the feeling, कहते हैं ना वो पीता कितना है, तो आपका जवाब भी टेक्निकल होना चाहिए। उसकी ना को हाँ में बदल सकती है। व्यक्ति के मन में ट्रस्ट पैदा करें। आज हर कोई किसी ना किसी को किसी ना किसी बात के लिए Convince करने पर लगा हुआ है। जैसे स्टूडेंट अपने टीचर को, एम्प्लॉय अपने बॉस को, एक सेल्समैन अपने बायर को, एक लड़का लड़की को, या एक लड़की एक लड़के को। कई बार आपके साथ भी ऐसा होता है कि आप किसी को कोई बात कहें लेकिन वो आपकी बात माने ही ना, और कई बार तो उसके कान पर जूं तक नहीं रेंगती। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप अपनी बात को ठीक तरह से Convince ही नहीं कर पा रहे हैं। धीरूभाई अंबानी ने जब एक बड़ी इंडस्ट्री लगाने का सपना देखा तो उनके पास पैसे नहीं थे, लेकिन उन्होंने अपने सपने के बारे में अपने गांव के लोगों को बताया। उन्हें ऐसी बात कही कि वो सभी निवेश करने के लिए Convince हो गए और गांव के लोगों से प्राप्त निवेश से उन्होंने कंपनी की स्थापना की और एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री खड़ी कर दी। आज मैं आपको बताऊंगा पांच ऐसे तरीके जिसका इस्तेमाल करके आप किसी भी व्यक्ति को बहुत आसानी से Convince कर लेंगे। तो समझते हैं, सबसे पहले हमारा माइंड दो तरह से काम करता है, एक कॉन्शियस माइंड और एक सबकॉन्शियस माइंड। कॉन्शियस माइंड के पास डिसीजन मेकिंग पावर होती है, किसी भी बात को सुनकर समझकर उस पर निर्णय लेने का अधिकार होता है। मतलब वो आपकी बात को हाँ या ना के रूप में स्वीकार कर सकता है। लेकिन सबकॉन्शियस माइंड में बहुत सारी बातें पहले से स्टोर होती हैं और वहाँ पर लोग किसी भी चीज़ के डिसीजन लेने के बारे में सोचते नहीं हैं, तुरंत निर्णय लेते हैं। तो सबसे पहली बात, speak the language of lizard. सामने वाले व्यक्ति की भाषा में बात करें। जब आप सामने वाले व्यक्ति के माइंड प्रोग्रामिंग को समझकर उसकी भाषा में बात करते हैं तो वो बहुत आसानी से Convince हो जाता है। जैसे जब आप कार खरीदने जाते हैं तो कई बार आपका माइंडसेट टेक्निकल चीज़ों को समझने में नहीं होता, आप तो केवल ये देखते हैं कि इसकी एवरेज कितनी आती है, कहते हैं ना वो पीता कितना है। दूसरा, आप ये देखते हैं इसके स्पेयर पार्ट्स कितने रेट में अवेलेबल हैं, आप ये देखते हैं इसकी सर्विस कितने में हो जाएगी। मतलब आप एक सेविंग का मेथड समझना चाहते हैं कि अगर मैं यहाँ इन्वेस्ट करता हूँ तो कितनी सेविंग मुझे पर मंथ या पर एनम हो सकती है। इसी को कहते हैं speak the language of lizard. और बहुत सारे सेल्समैन इसमें पीछे रह जाते हैं, वो टेक्निकल बातें बताने लगते हैं, मैकेनिकल बातें बताने लगते हैं, जिससे कंज्यूमर को कोई लेना देना नहीं होता। वो तो केवल ये जानना चाहता है कि मेरी वैल्यू फॉर मनी क्या होगी। और यदि सेल्समैन उसी की लैंग्वेज में बात करता है कि वो गाड़ी खरीदने पर उसको क्या-क्या लाभ होंगे, तो वो आसानी से Convince हो जाता है। सामने वाले व्यक्ति के माइंड की प्रोग्रामिंग को समझें। अगर वो टेक्निकल बातें पूछ रहा है तो आपका जवाब भी टेक्निकल होना चाहिए, और अगर वो लेमैन लैंग्वेज में बात कर रहा है तो आपका जवाब भी लेमैन लैंग्वेज में होना चाहिए, ताकि उसके सबकॉन्शियस माइंड पर प्रॉपरली हैमरिंग हो और उसका जवाब हाँ में हो और वो आसानी से Convince हो जाए। And the second most important thing, Focus the feeling. सामने वाले व्यक्ति के फीलिंग को फोकस करें कि वो इमोशनल व्यक्ति है, वो जॉयफुल व्यक्ति है या वो थ्रिल पसंद करने वाला व्यक्ति है। यदि आप सामने वाले व्यक्ति की फीलिंग्स को समझ जाएं तो उसकी फीलिंग्स में कौन सी बात उसकी ना को हाँ में बदल सकती है, कौन सी बात उसको Convince कर सकती है, ऐसी बात पर ज़रूर जोर दें ताकि वो व्यक्ति सबकॉन्शियसली अपने माइंड पर हैमरिंग ले और आपकी बात को स्वीकार कर ले। And third most important thing, use the power of kiss, क्योंकि किस तो सभी को पसंद होती है, पर समझ लेते हैं किस है क्या। Keep it short and simple. अपनी बात को जितना शॉर्ट एंड सिंपल तरीके से आप व्यक्ति को समझाएंगे उतना ज़्यादा Convince करना आसान होगा, इसीलिए किस जरूर करें। And the fourth, that is power of just imagine. मतलब यदि कोई व्यक्ति आपका कंज्यूमर है, वो चीज़ आपसे लेना चाहता है, तो उसके मन में एक पिक्चर क्लियर करें, क्योंकि हम इमेजिनेशंस में जीते हैं। उसके माइंड में ये क्लियर करें कि अगर आपने ये प्रोडक्ट लिया तो उसका क्या बेनिफिट आपको हो सकता है, वो प्रोडक्ट लेने के बाद आपकी वैल्यू क्या हो सकती है, वो प्रोडक्ट पर काम करने के बाद उसको क्या बेनिफिट हो सकता है। Use the power of just imagine. और वो व्यक्ति उस इमेजिनेशन में खो जाता है, और जैसे ही वो व्यक्ति इमेजिनेशन में खोता है तो समझ लीजिए आपने उसके सबकॉन्शियस माइंड में वो जगह बना ली है जिससे वो आपको हाँ ही बोलेगा। And the fifth, build trust. सामने वाले व्यक्ति के मन में ट्रस्ट पैदा करें, और ट्रस्ट केवल तीन ही तरह से पैदा होता है, कॉमन, सिमिलैरिटी एंड लाइकिंग। आप लोगों के बीच में कॉमन क्या है, आप लोग एक दूसरे को कैसे समझ पा रहे हैं और किस तरह की बातों को पसंद करते हैं। जब आप सामने वाले व्यक्ति के मन की बात को समझ जाएंगे ना, तो आप आसानी से उसको Convince कर पाएंगे। ध्यान रखिएगा, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या कहना चाहते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह होती है कि सामने वाले व्यक्ति क्या सुनना चाहते हैं, और जैसा वो व्यक्ति सुनना चाहता है वैसी ही कॉमन सिमिलैरिटी के साथ, उसकी लाइकिंग के साथ आप अपनी बात उसके सामने रखते हैं तो वो व्यक्ति आसानी से Convince हो जाता है। इसका इस्तेमाल ना एक लड़का एक लड़की या एक लड़की एक लड़के को जब प्रपोज करती है तो बहुत ज़्यादा करते हैं। वो एक दूसरे की लाइकिंग को समझते हैं, सिमिलैरिटी को समझते हैं और एक दूसरे को Convince करने का प्रयास करते हैं। कस्टमर भी ये चाहता है कि सेल्समैन उसकी बात को समझे, उसकी ज़रूरत को समझे और उसके हिसाब से प्रोडक्ट दिखाए। और सेल्समैन जब इस बात को समझ जाता है कि कस्टमर को कैसा प्रोडक्ट चाहिए, उसकी क्या लाइकिंग है, उसके क्या विज़न है, या वो प्रोडक्ट क्यों लेना चाहता है या किस बजट में लेना चाहता है, तो वो आसानी से अपने कस्टमर को Convince कर लेता है। इसीलिए आप इन पांच मेथड का इस्तेमाल करें तो आप आसानी से किसी भी व्यक्ति को Convince कर पाएंगे। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं, और यदि आपके पास कोई बेहतरीन सुझाव है किसी को भी इंप्रेस करने का, Convince करने का, तो वो हमें ज़रूर बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।